हाय गाइस, कैसे हो आप सब। Welcome back to Rimpi beauty and skin care. Video को स्टार्ट करती हूँ। आज का वीडियो का टॉपिक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe और आपके सारे रिलेटिव और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। मेरा आज का वीडियो का टॉपिक होने वाला है कि आप इंस्टेंटली gorapan kaise pa sakte ho। gorapan के पीछे लोग आजकल बहुत ज़्यादा भागने लगे हैं, उसके पीछे का राज क्या है और इंस्टेंटली आप gorapan पाने के लिए क्या-क्या कर सकते हो, उन सारी चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं। यहाँ पर मैंने टेन क्वेश्चन सिलेक्ट कर लिया है जो अब लोगों के दिमाग में बहुत ज़्यादा होती है, हम gorapan kaise pa सकते हैं उन सारी चीज़ों से रिलेटेड। एक समय था मेरा भी फेस स्किन टोन का कलर ऐसा नहीं था। उस समय से आज तक का सफ़र मेरा बहुत मुश्किल था और मैं भी आ, सोचती थी कि मेरा स्किन टोन बहुत ज़्यादा डार्क है, मैं बहुत ज़्यादा काली हूँ। इन सारी चीज़ों से मैं भी गुजरी हूँ। क्वेश्चन जो मैंने लिया है मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। इंस्टेंटली आप gorapan kaise pa सकते हो। बहुत सारे लोग ऐसे हो होंगे जो मेरे वीडियो देख रहे होंगे, आप भी हो सकते हो कि आप गूगल में, यूट्यूब में आ, सर्च करते होंगे कि आ, हम इंस्टेंटली gorapan kaise pa सकते हो और काले से गोरा कैसे हो सकते हो और काले से गोरा होने के लिए कौन सी क्रीम यूज़ करूँ और gorapan पाने के लिए क्या करना चाहिए, हेल्दी स्किन पाने के लिए क्या करना चाहिए। एक क्वेश्चन है, skin whitening cream कौन सी है और हमेशा के लिए हम अपने स्किन को कैसे वाइटनम वाइटनिंग करके रख सकते हैं और fast skin whitening tips. जो मैंने क्वेश्चन लिया है वो गूगल से या फिर यूट्यूब से, जो बहुत ज़्यादा लोग सर्च करते हैं। जो क्वेश्चन मैंने लिया है बहुत सारे लोगों ने ये सब कुछ सर्च किया है। gorapan का राज क्या है और आजकल के लोग बहुत ज़्यादा यही सोचते हैं कौन सी क्रीम मैं यूज़ करूँ जो अपने स्किन को वाइटनिंग कर वाइटनिंग और ब्राइटनिंग कर सकती हूँ। आपके स्किन टोन क्या है? जो लोग ये सर्च करते हैं इंटरनेट पे कि skin whitening cream कौन सी है, gorapan kaise pa सकते हो, आप ये जानते हो कि आपकी स्किन टोन क्या है। आपको ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपकी स्किन टोन क्या है, आपकी कौन सी स्किन टोन है और आप अपने स्किन टोन के हिसाब से ही क्रीम यूज़ कर सकते हो।
ऐसा नहीं है कि जो भी क्रीम ले लिया हम स्किन पे यूज़ कर लिया और असर नहीं दिखा रही है तो ये क्रीम बहुत ज़्यादा बुरी है और ख़राब है, ऐसा बहुत लोग लोग करते हैं। पहले आप ये देखो कि आप कौन सी क्रीम यूज़ कर रही हो और उस क्रीम के अंदर क्या क्या केमिकल है, इस चीज़ को आपको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप गोरापन के पीछे मत भागो, आप अपनी हेल्दी स्किन स्किन को आप हेल्दी रखने के लिए, आप अपने आप को हेल्दी रखने के लिए आप मेहनत करो, एक्सरसाइज करो, योगा करो और होम रेमेडी यूज़ करो जिससे आप अपने स्किन को वाइटनिंग कर सकते हो। ऐसे बहुत सारे रेमेडीज़ है जो आप अपने घर में यूज़ कर सकते हो। जो चीज़ हम मार्केट में मार्केट से ले आते हैं क्रीम वगैरह वगैरह, वो सब भी जो हम खाने के लिए खाना के लिए जैसा कि फ्रूट यूज़ करते हैं उसी से ही तैयार किया जाता है, जैसा कि मिल्क। और इसलिए मैं यही मानती हूँ कि आप जो चीज़ खाने के लिए यूज़ करती हो वही चीज़ आप स्किन को लगाने के लिए भी यूज़ करो। ऐसा नहीं है कि हमने जो ले लिया वही खा भी लिया, स्किन पे डाल लिया, ऐसा नहीं है। जैसा कि हम हल्दी यूज़ कर सकते हैं, बेसन यूज़ कर सकते हैं, दही यूज़ कर सकते हैं, मिल्क, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप खाने के लिए यूज़ करते हैं। उसी से आप अपने फेशियल करो, फेस पैक यूज़ करो। एक बात था जब मैं भी बहुत ज़्यादा काली थी और मेरा स्किन टोन भी बहुत ज़्यादा डार्क था, और आज मैं सोचती हूँ कि शायद वो मेरा गलती था कि मैं सोचती थी कि मेरा स्किन टोन डार्क क्यों है, मैं क्या करूँ जिसके आ, जिसे करने से मेरा स्किन टोन वाइट हो जाए। सारी ऐसी चीज़ें थी मेरी दिमाग में कि मैं क्या करूँ जो मेरा स्किन टोन इतनी डार्क है, मैं इतनी काली हूँ और मैं गोरापन के पीछे क्यों भाग रही हूँ, मेरा स्किन टोन के साथ मैं खुश नहीं हूँ या फिर मैं अपने आप से प्यार नहीं करती। मैं खुद को आईने में देखती थी और सोचती थी क्या मैं अपने आप से प्यार नहीं करती या फिर मेरा स्किन टोन या फिर मैं हेल्दी नहीं हूँ। आप आपका जो भी स्किन टोन है वो आप हो, मेरा जो भी स्किन टोन है वो मैं हूँ। का मेरा एक एक ही फ़ोटो है आज भी मेरे पास, जो मेरा फ्रेंड के साथ है।
और आज मैं ये फ़ोटो देख के सोचती हूँ कि ये मैंने अपने स्किन टोन को हेल्दी रखा और खान पान में सेंस लाई, मेरी लाइफस्टाइल में सेंस लाई। आज मैं बहुत खुश हूँ अपने स्किन टोन के साथ। आ, मेरे जो स्किन टोन है उसके साथ मैं खुश हूँ क्योंकि मैंने खुद को बदला है उस चीज़ से। आप अपने आप को बदलो उस चीज़ से जिससे आपको प्रॉब्लम हो रही है। मैं आपको फ़ोटो दिखाती हूँ जो मेरे फ्रेंड के साथ है। ये देखो, आप ये देखो, मैं तब बहुत ज़्यादा छोटी थी, इतनी सी थी, और आज का मेरा स्किन टोन ऐसा है और पहले मैं ऐसी दिखती थी। आज मैं और पाँच छः सालों में कितना फ़र्क लाया मेरी स्किन टोन में, मेरे में। मैं आज बहुत खुश हूँ। मैं खुद को बदला और उस चीज़ से बाहर आई जिससे मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें और प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा। यहाँ पर एक फ़ोटो लगा देती हूँ, आप मुझे देखो और मेरे फ़ोटो को देखो। आप खुद को बदल नहीं सकते। आप अपने आप को हेल्दी रखो, आप योगा करो, जिम जाओ, खान पान में ध्यान दो। आप अपने आप को हेल्दी रखने के लिए पहली चीज़ जो है, आप अपने खान पान को चेंज करो, डाइट में रहो, खान पान को चेंज करो। आप जो भी दिन में करते हो उस चीज़ को आप अपने रूटीन को चेंज करो। मैंने जो टेन क्वेश्चन लिया था उसका मैं आपको आंसर देती हूँ। इंस्टेंटली आप gorapan kaise pa sakte ho? आप इंस्टेंटली गोरापन क्यों पाना चाहते हो? किसके लिए? दूसरों को दिखाने के लिए या फिर इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप इन सभी से आप फ़ोटोज़ वीडियोस डालने के लिए। आजकल तो लोग यही करते हैं कि हम गोरा क्यों नहीं हैं, हम इंस्टाग्राम पर फ़ोटो डालें और व्हाट्सएप पर स्टेटस दें, ऐसा ही सोचते हैं। मैं भी सोचती थी पहले। दूसरा क्वेश्चन है, काले से गोरा कैसे हो? आप काले से गोरा के होना ही क्यों चाहते हो? आप अपने आप के साथ खुश रहो। आपके जो भी स्किन टोन है वो आप हो, मेरा जो भी स्किन टोन है वो मैं हूँ। आप किसी और को देखते हुए आप अपने आप को इससे कंपेयर मत करो कि वो गोरी है मैं काली हूँ, ऐसा मत करो, क्योंकि हर एक की बॉडी अलग है, उसकी स्किन टोन भी अलग है। आप अपने आप को देखो, जिसके साथ आप अपने आप को कंपेयर कर रही हो, आप उसके जैसे दिखती हो, क्यों कर रही हो ऐसा? क्या मिलेगा आपको? कुछ नहीं मिलेगा। आप अपने आप को तकलीफ़ें दे रही हो, अपने आप को डिप्रेशन में रख रही हो, इससे ज़्यादा आप कुछ नहीं कर रही हो।
इसके लिए आप खुद को बदलो और आगे बढ़ो। और एक सवाल, काले से गोरा होने के लिए कौन सी क्रीम यूज़ करूँ? साइंटिफिकली अगर मैं बताऊँ, आज तक ऐसा काले से गोरा होना कोई भी क्रीम आज तक बना ही नहीं। हाँ, आपकी स्किन एक दो शेड लाइटन अप, लाइट वाइटनिंग हो सकते हैं आप, आपको जब तक आप वो क्रीम यूज़ करोगे आपके स्किन टोन हो सकता है कि एक दो शेड लाइट हो जाए, पर जब आप वो क्रीम यूज़ करना छोड़ दोगे तो आपकी स्किन टोन फिर से वही हालत में आ जाएगा। ये सब करना ही क्यों है? अगर आप अपने स्किन को हेल्दी रखना चाहते हो तो आप बेस्ट तरीका है आप होम रेमेडीज यूज़ करो। मैं मिडिल क्लास फैमिली से हूँ और मेरे पास इतना पैसा नहीं था जब मैं छोटी थी। आ, मेरा स्किन टोन बहुत ज़्यादा डार्क था। उस समय मेरे पास पैसा नहीं था, मैं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में थी क्योंकि मेरे पास पैसा नहीं था और मैं अपने आप को बदलना चाहती थी। गोरापन के पीछे मैं भाग रही थी। यूट्यूब नहीं था मेरे पास, ना ही मेरे पास स्मार्टफोन था तब, और कुछ नहीं था। तब से लेके आज तक मैंने खुद को बदला है सिर्फ होम रेमेडीज यूज़ करके। कोई भी केमिकल क्रीम मैंने यूज़ नहीं किया। ऐसा है कि मेरे पास पैसा नहीं था, ये चीज़ है, और आज अगर मेरे पास पैसा है तो भी मैं यूज़ नहीं करती। जितना मुझे चाहिए मैं उतना ही यूज़ करती हूँ। जैसा कि हमारी डे नाइट में कौन सी क्रीम चाहिए, day cream, night cream, sunscreen, face wash, सारे चीज़ आपको चाहिए डे एंड नाइट में। उन सारे चीज़ अगर आपके पास है तो आप ठीक है। फिर अगर आपके पास वो सारी चीज़ भी नहीं है तो आप होम रेमेडीज़ यूज़ करो। राइस फ्लावर्स, हनी, दही, ये सबको आप मिला के आप अपनी स्किन टोन पे लगाओ। खाने में जैसा कि आ, कुछ कुछ अलग अलग बनाती रहती है, ऐसा ही आप अपने स्किन टोन के साथ भी करो। सन और हनी ये सबको आप मिला के फेस पैक बना के यूज़ कर, कल अलग करो, उसके अगले दिन अलग करो, आपको पता चल जाएगा कि आपकी स्किन टोन को कौन सा होम रेमेडीज़ यूज़ करना है और आप अपने स्किन टोन को भी जान पाओगे कि आपकी स्किन टोन क्या है।
कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करने से पहले आपको पेस्ट टेस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आ, जैसा कि होम रेमेडीज़ आप यहाँ पर थोड़ा सा लगा के देख लो आपको स्किन टोन को सूट करेगा या नहीं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इम्पोर्टेंट। और दूसरी चीज़ है कि आप अपने स्किन टोन क्या है, नॉर्मल, ऑयली, ड्राई, कौन सी स्किन टोन है आपकी। अगर आपकी बहुत ज़्यादा स्किन टोन ड्राई ड्राई सा फील हो रही है तो आपका ड्राई स्किन टोन है। अगर आपकी ड्राई भी नहीं होती, ऑयली भी नहीं है, तो आपकी नॉर्मल स्किन टोन है। अगर आपकी स्किन टोन बहुत ज़्यादा ऑयली, छुपछुपी ऐसी फील है तो आपकी स्किन टोन ऑयली है। आपको ये तीन चीज़ जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सुबह से लेके रात तक आप अपनी स्किन के साथ क्या-क्या करती हो। दिन में दो बार आपको फेस वॉश करना है, सुबह और रात, सुबह और रात, याद रखना। सुबह आपको होम रेमेडी से फेस वॉश करना है, जैसा कि बेसन, दही, मिल्क, ये सारी चीज़ें के साथ आप फेस वॉश करो अपनी स्किन टोन को रिलैक्स फील करवाने के लिए, रेडी करो अपने आप को। उसके बाद आप फेस क्रीम, डे क्रीम और सनस्क्रीन यूज़ करो। रात को आपको सोने से पहले फेस वॉश यूज़ करना है, क्योंकि हमारी स्किन बहुत आ, पूरे दिन धूप, धूल मिट्टी उसके साथ ही हम रहते हैं, बाहर रहते हैं। जो लोग बाहर रहते हैं, घर में भी आप रहते हो तो भी आपकी स्किन टोन में धूल मिट्टी ये वगैरह वगैरह तो आएगी ही, इससे हम रोक नहीं सकते। इसलिए आपको सोने से पहले फेस वॉश करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उससे आपके बहुत फ़ायदे हो सकते हैं। एक्ने भी, एक्ने की प्रॉब्लम नहीं होगी, पिंपल नहीं होगा, आप अपने स्किन टोन को और भी निखार पाओगे। और फेस वॉश करने के बाद आप नाइट क्रीम यूज़ करो। अगर आपको दिन में टाइम मिलेगा तो आप फेस पैक यूज़ करो, नहीं मिलेगा तो आप रात भी फेस पैक यूज़ कर सकते हो। जब भी आप बाहर निकलो सनग्लास यूज़ करो और मास्क यूज़ करो। आ, अगर आप हैंड्स बहुत ज़्यादा काली हो गई है तो हैंड्स ग्लव्स यूज़ करो। आ, जब भी आप धूप में निकलते हो अपने आप को रेडी करो कि हमारी स्किन टोन में ज़्यादा से ज़्यादा कम ही धूप लगे। सनस्क्रीन को आपको लगाना ही लगाना है, कुछ भी लगाओ आपको सनस्क्रीन लगाना है।
अगर आप अपनी स्किन टोन को वाइटनिंग करना चाहते हो तो सनस्क्रीन ज़रूर लगाओ। खान में ध्यान दो और आप हाँ जितना हो सके थोड़ा थोड़ा खाना खाते रहो। इतना नहीं है कि हमारे पास इतना सारा खाना है तो हम सब खाते रहे खाते रहे, ऐसा नहीं है। आप जितना हो सके कम से कम ही खाए और योगा करो, जिम जाओ। जिम नहीं जा सकते हो तो घर पे भी आप एक्सरसाइज कर सकते हो। ऐसे बहुत सारी एक्सरसाइज है जो आप घर पे कर सकते हो। आ, मैं भी घर पे ही एक्सरसाइज करती हूँ, योगा घर पे ही करती हूँ, आप भी करो। और हफ्ते में आप स्क्रब करो फेस पर। स्क्रब करने के लिए आपको क्या क्या चाहिए? घर में कॉफ़ी तो होगी ही, कॉफ़ी नहीं हो तो शुगर तो होगा ही। किसी के घर में कॉफ़ी होती ही है। अगर कॉफ़ी नहीं है, शुगर है, आप ग्राइंड कर लो शुगर को। ग्राइंड करके आप लेना है लेमन जूस लेना है, लेमन जूस ले लो, और लेमन जूस नहीं है तो मिल्क ले लो, उसके साथ आप मिक्स करके स्क्रब करो हफ्ते में दो बार। स्मूथ स्किन चाहते हो, स्किन को आप स्मूथ बनाना चाहते हो तो राइस फ्लावर यूज़ करो। राइस फ्लावर और दही यूज़ करो आप अपनी स्किन को स्मूथ रखने के लिए। Oily and acne skin tone के लिए आप कौन सी होम रेमेडीज यूज़ करो? Grind sugar, lemon, milk, aloe vera gel, ये सबको आपको यूज़ करना है अगर आपकी एक्ने और ऑयली स्किन है। ग्लोइंग स्किन चाहते हो, बहुत सारी टिप्स है ऐसी। अगर आप ग्लोइंग स्किन चाहते हो तो आप बेसन यूज़ करो। बेस्ट से बेस्ट तरीका है, आप बेसन यूज़ करो। मैं आज भी यूज़ करती हूँ। बेसन के साथ आप मिल्क मिला लो। अगर आपके पास फेस वॉश नहीं है क्लीन करने के लिए फेस को, आप इस सारी चीज़ों को यूज़ करो। आपको मार्केट से फेस वॉश खरीदने खरीदने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको पता है कि होम रेमेडीज़ किससे हम स्किन को क्लीन कर सकते हैं। और face mask, peel off mask, जैसा कि आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है पील ऑफ मास्क, ऐसे यूज स्किन पे यूज़ करते हैं और पील कर देते हैं, उसको आप यूज़ कर सकते हो। खरीदने के पैसा नहीं है आपके पास तो होम रेमेडीज़ यूज़ करो। Aloe vera gel, aloe vera gel use करो आप।
Coconut oil, aloe vera gel, milk, इन सारी चीज़ों को मिलाओ और उसके बाद यूज़ करो। और टेन मिनट्स बाद आप फेस वॉश करो नॉर्मल वाटर से। हेल्दी स्किन पाने के लिए आपको हेल्दी फूड, नंबर वन पर है फूड खाना है आपको। हेल्दी ड्रिंक, आपको हेल्दी ड्रिंक लेना है और फूड। हेल्दी ड्रिंक में आपको नंबर वन ड्रिंक बताऊँ, बीट रूट जूस। सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि आपके उम्र जितना भी हो पर आप उम्र से पहले ही आप बूढ़ी दिखने लगती हो, आपकी स्किन तो मुरझी जाती है। ऐसा होता है बहुत सारे लोगों के साथ। एंटी एजिंग प्रॉब्लम, उसे दूर करने के लिए आपको विटामिन ए की ज़रूरत है। अगर आपके बहुत ज़्यादा सन डैमेज, सन टैन और पिगमेंटेशन है तो आपको बहुत ज़्यादा विटामिन बी की कमी है। विटामिन बी थ्री जिसका आपको प्रॉब्लम है, अगर आपका बहुत ज़्यादा सन टैन हो रही है, सन डैमेज हो रही है और पिगमेंटेशन है तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपका विटामिन बी थ्री की बहुत ज़्यादा कमी है। पहले के ज़माने में लोग बहुत ज़्यादा हल्दी का यूज़ करती थी फेस पर और दाल का यूज़ करती थी। जो हम दाल खाने में यूज़ करती है उसी को भिगा के और ग्राइंड करके उसी से फेस पैक यूज़ करती थी और दही यूज़ करती थी, मिल्क यूज़ करती थी। बट आज आजकल के लोग बहुत ज़्यादा केमिकल का यूज़ करने लगे हैं। केमिकल का क्रीम, केमिकल का बहुत सारी चीज़ मार्केट में है जो हम यूज़ करते हैं। होम रेमेडीज़ यूज़ करने से ही आपको, आपके पास गोरापन नहीं आएगा। उसके साथ साथ आपको हेल्दी डाइट और हेल्दी जूस पीना है और आपको फेस पर संदन यूज़ करना है। संदन का पाउडर भी मिलेगा आपको मार्केट में, ऑनलाइन भी मिलेगा, आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। उससे आपकी स्किन टोन बहुत ज़्यादा लाइटन अप हो सकता है। और आप मुल्तानी मिट्टी यूज़ करो और सन संदन यूज़ करो, नीम पाउडर यूज़ करो और आपको हाइड्रेट रहना है। आप स्किन टोन को वाइटन अप करने के लिए पानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप कितने पानी दिन में पीती हो? एक गिलास, दो गिलास, एक लीटर, कितना पानी पीते हो आप? उससे भी डिपेंड करते हैं कि आपकी स्किन टोन कैसा है।
कम से कम आपको तीन लीटर पानी पीना है दिन में। आपको याद रखना है कि मुझे तीन लीटर पानी पीना है सुबह से रात तक। अगर आपको गोरापन के पीछे का कोई भी आ, कोई भी सवाल हो, कोई भी ऐसे क्वेश्चंस आपके दिमाग में हो तो आप मुझे पूछ सकते हो। मेरे इंस्टाग्राम का लिंक है और आ, आप यूट्यूब पर भी मुझे आ, कमेंट करके भी पूछ सकते हो। और आप अपने स्किन में क्या यूज़ करते हो, डे टाइम, नाइट टाइम और होम रेमेडीज़ क्या यूज़ करते हो, आप मुझे बताओ कि आप क्या यूज़ करते हो, मुझे भी जानना है आप अपनी स्किन टोन के लिए क्या करते हो और आपकी स्किन टोन क्या है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe और आपके सारे रिलेटिव और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.